Hello everyone, मिर नाम पूजा मालविया है और मैं आप सभी का स्वागत online पढ़ाई पर करती हूँ आज के इस वीडियो में हम सारे formulas को revise करेंगे आपको पता है जिसे कि पिछला जो आपको paper out वाला जो paper था उसमें formulas कितने पूछे गए थे कम से कम 4-5 question आपको direct formula से पूछे गए थे उसमें numericals भी थे और direct आपको formula का relation भी पूछाता options देखे तो यहां से आपका अगर फिर से formulas पूछे गए तो आपके 4-5 number पक्के हो जाएंगे तो यह सारे formulas को अच्छे से जो सूत्र में आपको बताने जा रहे हैं उसको अच्छे से याद कर लिजेगा मैं side हो जाओंगे बीच-बीच में आप इसका screenshot ले लिजेगा और जहां पर भी आप बैट के पढ़ते हैं चाहे वो library हो चाहे वो घर का कोई इस थान हो वहां पर इन formulas को एक पेपर पर नोट कर लिजेगा जैसे मास के टाइम में आप करते हैं और इनको रोज देखते रहेगा आपको ज्यादा समय नहीं बचा है एक्जाम के लिए बस आपको एक सरसरी निगहा देखने है जैसे आप पानी पीने उठे आप कर देते हैं इससे पहले के सेशन नहीं देखें तो जाओ जाकर देख लो लिंक आपको सारे डिस्रिक्शन बॉक्स में मिल जाएगा कमेंट में सारे वीडियो में जो इंपर्टेंट है आज कल के सब में पिंट करती जा रही हूं जिससे कि आपको कोई भी अगर छूटा हो अभी तक तो आप उस वीडियो को देख लें यह सेशन बहुत इंपर्टेंट है आपके एक्जाम पॉइंट यह सेशन बनाये जा रहे हैं आपको किसी बी तरह से एक्जाम को पास करना है मेरा लक्ष है कि आपको पास कराना आपकी नौपी दिलाना तो चलिए सिधा स्टार अभी बात करते हैं मोशन गति वले चाप्टर से आपकी जो इंपॉडंट फॉर्मेले हैं आपका आउसाथ स्पीड चार्ज ज्याद करने के लिए कैसे करते है फुल दूरी अपॉन में कुल समय अपको अपको एड़ करना है और फुल समय से आपको इसको डिवाइट कर दे इस दो फॉर्मुलें पर लेना और लिख लेना विख लेना साइड में और लिख लेना साइड में कई बार एक्जाम में मैंने देखा है लोगों करते हुए कि यह जो आपका फॉर्मला है भी आपका ओसत वेग का ठीक है और इसमें आपका एक्सिलरेशन त्वारण इसमें यह हो जाता है या तो एक्सिलरेशन में लगा के आ जाते हैं बच्चे लो क्या अपॉन में टूप ठ लगा जेते हैं तो अपॉन में यहां पर ती है तो ऊसट वेग की होरी है तो इनिशियल प्लस फाइनल अपॉन में तू टू है जो आपका एक्सिलरेशन में टू नहीं है ती है जो acceleration है त्वरण है वो change in velocity समय के respect पर रेखा जाता है ठीक है velocity के बाद करी जाए आपकी average velocity में तो upon 2 हो जाता है इसको इसलिए मैंने बोला confusion वाले में इसे मार कर लेना आप चार की last में तो खुद confuse ना हो जाओ क्या है चलो आज आज आप देखेंगे average velocity क्या हो जाता है आपका average velocity के ने बहुत सारे formula है जैसे के के हो गया average velocity u plus v upon 2 फिर average velocity का एक और हो गया और सत्वेक का आपका displacement appointment time जो भी आपको दिया होगा question के हिसाप से आपको given numerical दिया होगा उसे हिसाप से आपको formula को फूट करना मालोब displacement दिया है तो आप यू और यू और वी वाल फॉलर नहीं लगाएंगे तब displacement वाल फॉलर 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 लगाएंगे तो displacement विस्थापन अपन में सम है तो यह हो जाता है आपका average velocity displacement विस्थापन क्या हो जाता भी distance को नापना इक तरह से पर यह क्या है इसमें velocity में क्या है हमेशा हमेशा हम इस्थापेस्मेंट लेते हैं distance नहीं लेते हैं तो बात के लिए हम acceleration जो मैंने बताया है change in velocity appointment अब बात करते हैं गती का सम्भी करंट equation of motion जो की सीधी रेखा वाली है straight line की है तो अगर आती होगी तो आपने छाटा होगा तो आपको याद अपकरना है ठीक है v is equals to u plus 80 s equals to ut plus half 80 square 2as equals to v square minus u square यह तीन formula है इसको रटलो अच्छे से रटलो पिछली बार आ चुका है पिछली बार यही question आया था है ठीक है यहां पर इसे नहीं रहता है बोल्ट पर चलो यहां तरह सबको क्लियर हो गया चलो अब बात करते है momentum सम्वेग की तो सम्वेग का क्या formula हो जाता है सम्वेग हो जाएगा मास इंटू में velocity मतलब द्रवेग मान इंटू में वेग तो यह क्या हो जाता है सम्वेग चाहिए न और इसका unit मैंने आपको unit वाला सेशन देख लिया होगा हमने किस तरह से unit को अच्छे से प्रपैर किया है तो याद कर लो यह दो यह दो वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है वेग दान के लिए फिर बात करते हैं फोर्स क्या हो जाता है मास इंट इंटू आपका हो जाता है यह तो आर बात करते हैं अब द acceleration और acceleration क्या था आपको formula change in velocity upon mid time तो यहां पर अगर मैं लिख दू कि mass into v minus u upon mid t तो अगर आपको initial or final velocity के हिसाब से कोई एक velocity देके रखी है question में तो आपको यह वाला formula लगाना पड़ेगा तब आपको त्वरण ना देकर क्या करेंगे कभी कभी question में क्या होता ना त्वरण ना देकर त्वरण नहीं दिया है और उसकी जगह पर change in velocity दिया है क्या u of v दिया है क्या u दिया है आपको final निकालना है तो आपको यह relation अगर पता होगा और यह relation आया कैसे acceleration की जगह सिर्फ आमने क्या रखा acceleration को फॉर्मला कर दिया आपका गृत्वाकरशन बल लग रहा है उसकी बात हो रही है तो इसका formula है direct formula से question आता है f equals to gm1m2 पिछली बार आ भी चुका है 6 to 8 वाले में f equals to gm1m2 upon d square ठीक है ना तो यह d क्या है यह दूरी है पिछली बार question आया है इससे भी इस वाले topic से तो यह क्या है इत्कुल दूर अब में गृत्वाकरशन ठीक है उनिवर्सल ग्रेविटेशनल कॉंस्टेंट m1m2 यह मास इसका और यह मास इसका द्रविमान फर्स्ट एका और रविमान बीका ठीक है और यह कुल दूरी हो गई तो अपन d square तो f क्या हो जाता है आपका force of attraction के ने डू अबजेक्स दो वस् प्रेशर की यूनिट हमने याद करी है हमको बता है हमारा गलत नहीं होगा क्या टॉर होती है प्रेशर का formula क्या होता है force upon me area force बल अपॉन में शेत्रपल कितना उसका अब बात की सब्सक्राइब यह जाती है किसी भी पदार्थ का कितना गहनत्व है और किसी भी पदार्थ का कि उपर पानी का कितना गहनत्व पढ़ रहा है तो यह हो जाए अगर आया तो तो क्या हो जाएगा relative density अगर आपको यह formula आता होगा, तो आप इसको directly put करके answer तक बहुत पत्रे है, ठीक है, अब बात करते हैं, तो work कारी क्या होता है, बल इंटो इस्थापन, force into displacement, f equals into आपका s, ठीक है, work equals to force into displacement, ठीक, चलो, अब बात करते हैं क्या, कानेटिक energy, कानेटिक energy क्या होती है, half mv square, energy होती है, ऐसी उर्जा होती है, इसको बोलते हैं, गतिच उर्जा, बतलब ऐसी उर्जा जो कि कोई object अगर गती में है, तो इसमें उर्जा लग रहे है कौन सी कानेटिक energy गतिच उर्जा, पर इसी जगह पर, अगर potential energy है, शिडव जो थै तो वो उर्जा किसी स्थर object, पर मतलब कोई एक object जो कि अपनी position हिंट मेंटेन करें है पोजिशन लेके रखा है तब वो उर्जा लगती है तो यहां पर क्या हो जाएगा MGH लगता है formula में potential energy शितिज उर्जा की M mass Raviman G gravity acceleration due to gravity जिसको गृत्व आकरशन के कारण त्वरण गृत्व आकरशन के कारण और एक्षजागरा का है किती उचाई पर है और यह हो जाता है का kinetic energy equals to half mv चलिए हाइए आपके examiner एक question आता है कि kinetic energy आपके शितिज उचा और momentum some weight के बीच में relation पूछते है कैसा question रहता है देख लेते हैं दर्स kinetic energy को formula क्या हो जाएगा अब देखो यहां से में क्या velocity के value निकाल सकते हूं यह मेरे पास जो relation ने सेकेंड में velocity वेग निकाल सकते हूं क्या बिलकुल निकाल सकते हूं V क्या हो जाएगा मेरा V is equals to momentum upon में mass यह हो जाएगा अब मैंने क्या क्या इस V की value को इसमें put कर दिया तो मैं क्या कर लिख सकते हूं यहां पर kinetic energy बराबर हो जाएगा half m V की जगा यह put करना है तो मतलब P upon में m का square ठीक है हो गया यह आप देखो kinetic energy क्या हो जाएगा is equals to half m into P square upon में m square हो गया ठीक है यह relation समझ में आगे ना इसकी values में put कर दी बस अब यहां से m square से 1m से 1m गया तो यहां पर kinetic energy क्या relation बज़ गया P square upon में 2m तो kinetic energy और momentum मतलब श्रित आपकी गतिश उर्जा और समवेग के बीच में यह relation होता है यह important है इस formula को भी अलग से याद कर लो नहीं कर पा रहे हो तो इस तरीके से निकाल लोगा सिर्फ velocity में वेग को हमको put करना है kinetic energy वाले formula में I hope यहां तक आपको बाते clear होगे होंगे चलिए जल्द इसको मैं side हो जाती हूं इसका आप screenshot ले लिए जल्द से आगे देख लेते हैं तो सबसे पहले power electricity वाला chapter पर हम आ गए है तो electricity विद्यूत में power क्या होता है आपका कार रेपॉन में समय पावर शक्ति कार रेपॉन में समय तो और पावर की पावर की जो हैं और रेपां में समय पाल रेपॉनियोड शक्ति की बाद यहां पर चल रही है शक्ति यह च्टिए तो पावर एक और क्या फॉर्मला हो जाता है पावर प्पावर एकसे साथ क्या हो आपको यह MGH appointment time ठीक है कैसे भी आपको MGH mass gravity height तो यह MGH appointment समय इसको याद करना है ठीक है तीन हमने यहाँ याद करें power equals to car appointment समय power equals to Urja appointment समय या power equals to आपका MGH appointment समय अब इधर आ जाओ power क्या होता है आपका V into I होता है देखो यहाँ से देखो सबसे पहले power क्या होता है का V into I होता है ठीक है और व क्या है आपका potential difference I kya है आपका current है भी मतलब संभावत अंतर और I क्या है करेंट है यह क्या हो गया यह potential difference हो गया और यह क्या है आपका current है यह voltage ओकर होगाphen के पॉर्म में पटिया होगा किया होगा crithovah एक और देखो अब हम एक और इससे पहले एक फॉमला देख लो क्या Q is equals to i t Q is equals to i into t तो इससे हमने क्या निकाला यहां पर अपना i की वैल्य निकाली तो i is equals to q upon me t तो याद करना पड़ेगा थोज़ा रटना पड़ता फॉमले को इसलिए बोल वर्वर देखते रहे ना तो i की वैल्य क्यों पॉइन में t आगई अब यहां पर मैं i की वैल्य क्यों पॉइन में t लिख सकती हूं बिलकुल लिख सकती हूं तो अब मेरा एक और फॉमला बन गया किसका पावर का 3 हम कर चुके थरे चौथा मेरे पास यह आए पावर इस इकोच टूझ मेरा री मझना गी इन इंटो Q upon T, आप देखो, हमने क्या-क्या याद करना, Power equals to Urja upon T, फिर अब छटा formula हमारा हो जाएगा, Power equals to I square R, डारेट याद करना है, Power equals to I square R, फिर देखो, Power equals to V square upon R, तो यह 7th formula, फिर यह Power equals to V into I, हम देख चुके हैं, तो यहाँ पर आपका, फिर Power equals to V into Q upon T, यह भी हमने देख लिया उपर, तो इसको वापर से मतलिक, नहीं लिखें, नहीं लिखें, हो जाएगा, तो देखो, अब क्या कि हमने देखा, Power के हमने साथ formula देखें, और यह साथो formula आपको Power के याद होने चाहिए, ठीक है, 7 formula है, साथ पावर के, Power rover equals to Hujja upon me somefrey power equals to Kari upon me somefrey power equals to MgH upon me आपका time sume, ठीक है, पिर Power equals to V into I, फिर Power equals to V into Q upon me T, क्योंकि I क्या था因 यहां सब लियर होगा होगा, तो लेलो इसका सब लोग, तो मिखंचते हम एक किलोवाट में कित्ते वाट होते हैं एक हजार वाट होते हैं हैं यह एक किलोवाट में एक 10D होते हैं कि अप देखो को इनर्जी को तो पावर इसको निए पावर इक निए पॉर्जा में समय है यह रिलेशन आपको याद धळकना जरूरी है कि अगर यह किलो वाट आवर में है किलो वाट आवर में है कितना 3.6 इंटे पावर 6 Joule एक यूनिट कितनी के बराबर होती है एक किलो वाट के बराबर होती है ठीक आप देखो साउंड की आगई हमारा यहां पर खतम हो जाता है अच्छा इलेक्रिसिटी कर रहे है गूमे समय की से एंटत्यु कयं रवी कृसि कुछ से हमने गेवाल इंटत्यूट् 2 यहां फॉच्छा था यह यहां पूछा थान बश्यक्रिक्स में आपके formula से ही आए डारेक्ट तो क्या हो गया तो को potential difference क्या हो जाएगा work then upon में charge कितना सकाम किया गया और कितना उसमें आवेश लगा तो यह हो जाता potential difference V से denote करते हैं V is because to double upon में क्यों बहुत important formula है कई पार exams में repeat हुआ है संभावित अंतर अब देखो अब इसके बाद Joule's law of heating है Joule's का नियम उश्मा का क्या है H equal to I square RT उश्मा की मात्रा को नापने के लिए क्या हो जाता है amount of heat तो H क्या है आपका amount of heat तो amount of heat निकालनी है तो I square upon into RT I क्या होगा current होगा R होगा resistance प्रतिरोज और T होगया आपका समय है ठीक है यह Joule's law of heating है H square H equals to I square RT याद कर लो H equals to I square RT H amount of heat कितना उश्मा की मात्रा है और I क्या है current है R resistance की temperature ठीक है चल्ड़ी time temperature नहीं time अब Ohms law Ohms law क्या होता है आपका Ohms का नियम Ohms का नियम V equals to IR ठीक है formula है हमेशा कैसी आता है graph straight line आता है उसका graph है यह स्ट्रेट लाइन है यह V है और यह I है तो यह क्या बताता है यह स्लोव क्या बताता है इसका इसका बताता है resistance प्रतिरोध को अगर श्रंकला कट लगाएंगे तो क्या formula हो जाएगा Rs is equals to R1 plus R2 plus R3 और किसी भी resistance को प्रतिरोध को अगर तमानांतर स्थी में लगाएंगे तो क्या हो जाएगा 1 upon R is equals to 1 upon R1 1 upon R2 1 upon R3 अब देखो एक क्या question आ रहे हैं कि maximum सबसे सर्वाधिक आपको प्रतिरोध बताना है तो सर्वाधिक प्रतिरोध बताना होगा तो आप यह वाला फॉर्मला लगाएंगे maximum में हमेशा श्रंकलागत और minimum में आप लगाएंगे तब ही भी resistance को पैरलल ठीक है जब भी नियुरितम पूछा जाए तो पैरलल रिजिस्टेंस का लगा देना फॉर्मला और सर्वाधिक पूछा जाए अत्यार ही पूछा जाए यहां पर आपका स्पीड को 20 करते है विस गिनोड करने का तरीका है जैसे मेरा नाम पूजा है मेरा इंशा पी है तो यहां पर क्या साउंड में वहाँ पर व 술ण क्या किया गहां को किस्या तो शॉंड की पर में पन्मेस पीढकाई है ०िसको तरंक भूर बोला और लामड़ा खर सब्सक्तारणải पूंच लेंंदा है अपका करंग है इसको बोलते हैं वेफ लेंथ और वेफ्लम्द्न की उन्न यह श्मॉस में रह गही थी वेफले डोप से विट है यहां फ्रीक्वेसी और यह वERE प्रेटि है आवरती यह और आवरिधी का क्या formula हो जाता है frequency और time period में का relation होता है time period तो frequency time period समय अवधी तो frequency वो time period में relation होता है frequency को सिव्वनपान में time period यह relation हो जाएगा यह हो गया आपका time period समय अंतराद और यहां समय विधी तो यां इन्धाद रहेंगे तो व क्या आ जाएगा हमारा V लैम्ड़बा पॉनटी, तो लैम्ड़बा पॉनटी की जगा क्या लिग दिया, मुउ लिग दिया, तो एक relation निकल के राया, speed आपका wavelength और frequency में बहुत important है, क्या मैंने बोला, speed wavelength और frequency में जो relation आया क्या है, speed is equals to wavelength तो चाल क्या हो जाती है चाल होती है यहाँ पर इसको चाल यहाँ होती है आपकी तरंग्धैर अपन में आवरत ती तो यह क्या हो गए यह चाल हो गए अब देखो अब इको क्या होता कोई इस बूली बूली और वो बापस आई तो इको को सुनाई देने में 0.1 सेकेंड लगता है ताइम याद रखो तुसरी बार इको के लिए क्या थी कि डिस्टेंस कितना होना चाहिए 17.2 मीटर होना चाहिए तभी वो इको सुनाई देती है दो चीज हम उने य अब यहां पर क्या करते हैं, जो भी दूरी याद रखो, की पॉइंट में स्टार माक करो, किसी भी कलर से माक करो, माक पर करो, मेरे साथ तुरंट माक करो, क्या मैंने बोला, डिस्टेंस, जो भी भी डिस्टेंस आएगी, आपकी एको के केस में, अगर कोई क्वेशन आता है, कोई जी क्वेशन आता है, बोले में, डिस्टेंस जो भी आई, जो भी आई, मालनो 220 मिटर आई, तो आप क्या करोगे, उस डिस्टेंस को आधा कर दोगे, एको के केस में, क्योंकि क्या है, आवाज गई औ फिर आई, तो हमको डिस्टेंस क्या करना है, आधा करना है, याद क क्या हो जाएगा आधी हो जाएगी जो भी रिलेशन में आएगा जो डिस्टेंस आएगी उसको हाफ करेंगी क्योंकि साउंड दो बार अब सुनार की केस में क्या होता है यह क्या है यहां से क्या है एक इंटर्प्रेटर होता है डिटेक्टर होता है इंटर्प्रेटर साउंड В1 this Co Micki अकि जिभीlles को वेजता है किसी क्वेवश्ट को डिटेक्ट करने में यह कितने डेफट पे है किस दिशा में हो जा रहा है और एस तीन चीा काम प्रड़ा है यहां से जो भी सांधे शाउंट को भेजा हुषेंसने कौन सी ultra sounds को अब यह क्या है इसको hit करेगी target side पे और वापस जाएगी इसका और detector detect करेगा sound को कि कितनी दूरी पे है कितनी speed पे है और कितना distance वो travel कर रहा है तो यहाँ पर क्या हुए आप distance इस case में क्या करेंगे sound दो बार ट्रावल कर रही है एक बार आ रही है और एक बार जा रही है तो यहाँ पर इस case में 2D लेंगे उधर आधा किया था इको में आधा किया था सुदार की case में 2D into speed into time कर देंगे तो distance हमेशा 2D लेंगे इसको याद रखना अब देखो एक और है पैंडलम का लोलग का यह लोलग है यह धर जाता है और पर यह इधर आता है तो इस तरह से direct time periods का time sum है आपका अब अधी का formula क्या हो जाएगा 2Pi under root L over G direct formula से question आता है कि question आना होगा तो तो क्या है 2Pi under root L over G यह इसका formula है इसको याद कर लो as such ठीक है तो यहां तक सबको सारी बाते हैं hope clear हो गई होगा सारे points मैंने cover कर लिए यहां कर लिए चलिए अब आपको एक last chapter बचता है light का तो light के sign conventions में आपको explain कर दूंगी जैसे मैंने आपको light में tump करा था explain पर यहां पर formula हम revise कर रहें तो conventions भी देश है ना जिसके exam equation आता है तो आपको गलत नहीं तो चलिए आप देश लेते हैं mirror का मतनब एक का आपको light का chapter है उससे mirror के formula और lenses के formula आपको पता होना चाहिए साथे साथ में power का formula है जो भी आपको पता होना चाहिए तो अब आपको याद कैसे रखेंगे exam में आपको याद रखने का तरीका पता होना चाहिए तो दुखो mirror mirror में हम अपने आपो देखें तो एक positive feeling आती है रहे हैं वड़े अच्छे लग रहे है तो mirror के सामने खड़े हो तो तो if you have positive feeling that you are good to know, you can have positive feeling. अब लेंस लagाया है, मतलब इने eye lens लगाया है ज़्मा की लगाया है, जफ्श्मा की लगाया है, जबागाना भी तो दिमाग मोड़ी हो, इस एक negative feeling आति自己 få़ाखर. ज़्मा करहएं तो आपको negative feeling एक rend towards lens वी. तो यहां पर 1 upon V minus 1 upon U हो जाएगा V क्या होता है आपका image की distance चीक image की distance होती है और U क्या होता है object का distance मतलब प्रतिविन की दूरी और object क्या है वस्तू की दूरी ठीक V, V आपकी image पहले आ चाती है और object पीछे रहेगा ठीक है तो इससाब से V पहले रहता है V पहले रहता है, U बाद में आता है alphabets में UV होता है पर इसका यहां पर उल्टा हो जाता है V पहले और U बाद में, ठीक है U minus V बत कर देना U minus V बत कर देना V minus U है, ठीक है तो यह आपका formula होगा 1 upon V plus 1 upon U is equal to 1 upon F और lens का formula क्या होगा 1 upon V minus lens negative part होगा मतलब यह क्या आत करने का तरीका है 1 upon U is equal to 1 upon F अब मैंनिटिकेशन आवरधन इसका क्या हो जाएगा किसका आपका mirror का और इसका lens का अलग है देखो, इसमें क्या है नीचे देखो, H dash क्या है height of the image मतलब की जो प्रतिबे महव उसकी उचाई और object की height तो H dash ते आपकी image की height ते और H dash upon H और minus यहाँ पर लग जाएगा V upon U तो mirror वाले case में magnification में minus लगेगा उल्टा हो जाएगा और इसमें क्या लगेगा प्लस हो जाएगा magnification मतलब के image की बात हो जी है तो H dash क्या है image तो image पहले आईगी image देखो इस वाले formula mirror formula भी image पहले आई थी इसमें भी image पहले आईगी उपर image फिर object पहले image फिर object पहले image फिर object पहले image फिर object पहले image फिर object तो H dash upon में H V upon में U पहले image फिर object पहले image फिर object जब देख लेते हैं कि आपका इमेज अगर वर्चुल बन रही है और रियल बन रही है मतलब वर्चुल आभासी या देखो आभासी के साथ क्या आभाता बोलो तो यह वर्चुल और अधर क्या हो जाएगी इरेट है प्रिके तो वर्चुल और रेक्ष अहले आता है इस जगह पर रियल और इंवर्टेड रियल और इनवर्टेड इसके लिए वास्तविक और उल्टी ठीक है तो ये दो words साथ में आते हैं आप अगर image बन रही है क्या virtual और erect erect मतलब cd image बन रही है ठीक है image cd बन रही है तो क्या आपको यहाफ़ ले रहा है तो देखो h- क्या था हमारा i object का था sorry image का था i से और h क्या था object का था तो object तो हमेशा positive रहेगा object तो हमेशा क्या रहेगा उपर इधर साइड रहेगा अब image नीचे भी बन सकती है और उपर भी बन सकती है पर virtual वाले case में क्या होता है हमेशा सीधी बनती है इसका मतलब image अब प्रतिविम यहाँ पर नीचे ना बन कर प्रतिविम क्या वनता है हमेशा इसमें ऊपर वनता है प्रतिविम ठीक है किसमें virtual के case में तो अगर आपके question में virtual दिया होगा तो आप समझ जाएंगे कि image का आपको h- क्या लेना है तो h- आपका positive रहेगा और आपका h क्या है आपको हमेशा ही object वाला h- तो हमेशा ही positive रहता है ठीक है तो h- आपका भी positive हो जाएगा virtual के case में पर real में क्या हो जाता है real में हमेशा inverted image बनती है नीचे बनती है so h- इमेज प्रतिविम है तो प्रतिविम्ब क्या हो जाएगा यह आपको हमेशा negative आएगा real के case में यह diagram आप यहां पर इसलिए मैंने बनाया है कि आपको जैसे पता है math का sign convention positive औ negative कि इधर positive value होती है इधर negative होती है ऊपर side में positive होती है नीचे side में negative होती है तो वही चीज़ यहाँ पर है कि इस lens के या इस mirror से ठीक है अगर image क्या है आपकी नीचे बन रही है तो negative रहेगी ऊपर बन रही है तो positive रहेगी तो यह इस तरह से sign convention चलते है same कि से math में होता है positive and negative आप नमबर line पर ठीक है यहाँ तर आपको clear हो गया हो चलिए अब देख जाते है focal length focal length आपकी convex lens की मतलब यह आपकी हो गए उत्तल उत्तल length और यह हो गए आपकी avatar lens तो उत्तल lens की focal length हमेशा positive रहती है यह सब चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेंगी concave lens की आपकी हमेशा negative रहती है ठीक है power of length देख लेते हैं तो power क्या होता है power equals to one upon f one upon मे focal length अब power जो होता है हमेशा diopters में होता है power हमेशा diopters में होती है इसके साथ साथ आपको कुछ distance अगर दिया होगा यह focal length की दूरी दी होगी तो हमेशा वो meter में रहेगा तो इसका मतलब diopters के साथ एक और word हमेशा यू एक और term हमेशा होता है क्योंकि है meters अगर कोई भी value centimeter में दी होगी तो आपको इसको meter में convert करना होगा क्योंकि power diopter में आती है तो diopter में meter की मतलब meter बहता है ठीक है आप देख लेते हैं क्या lens तो lens अगर आपका convex lens है मतलब उत्तर lens है तो positive उसकी power रहेगी अगर आपका अवतल lens है तो इसकी negative power रहेगी ठीक है अब देख लो तो एक और formula जो आपके exam में आया था क्या था power का combination of lenses तो यह किसका formula हो गया यह आपका combination of lenses का formula हो गया तो क्या है P is equal to P1 plus P2 minus D P1 into P2 ठीक है P is equal to P1 plus P2 minus D P1 into P2 तो यह lenses का formula है जिसमें distance जो अगर D दिया है आपको D हमेशे क्या होना चाहिए मीटर्स में होना चाहिए ठीक क्योंकि power हमेशे डावटर्स में आती है तो यह सारे formulas थे आपके इसका screenshot ले लिए और यह important है formula एक बार देखने ना exam जाने से पहले और I hope यह session आपको अच्छा लगा हो revision आपका अच्छा हुआ होगा और all the best आप सभी के exam के लिए यह quick revision का मैंने last mercy ने रखा था जिसे कि आपको सारे formulas record हो जाए मेरे साथ अपको आपको आपको सारे जाए